छह दिन के बाद अयोध्या में श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का शुभ मुहूर्त है। अयोध्या तो भव्य तरीके से पहले ही सज रही है, लेकिन अगर हम बात करें चंडीगढ़ की तो चंडीगढ़ में भी जो तैयारियां हैं वो देखते ही बनती है। तमाम चौक चौराहों को बहुत ही सुंदर तरीके से सजा के रखा है। इस वक्त हम चंडीगढ़ की सेक्टर 22 की मार्केट है। सबसे पहले आपको तस्वीरें दिखा दें। जो मार्केट है, मार्केट को रंग बिरंगी रंगीन लाइटों के साथ सजाया गया है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि मार्केट एसोसिएशन के जो लोग हैं कितने उत्साहित हैं। हाथों में जय श्री राम के जो ध्वज है वो नजर आ रहे हैं। खास तौर पर 22 तारीख का जो कार्यक्रम है उसको भव्य कैसे बनाया जाए उसको लेकर अपने अपने तरीके से सभी लोगों ने खासी तैयारी है वो कर रखी है। बाईस तारीख की अगर हम बात करें, क्या खास चंडीगढ़ की सेक्टर 22 मार्केट एसोसिएशन ने किया है?
देखिए जी, हमारी मार्केट एसोसिएशन हर त्यौहार को बहुत धूमधाम से मनाती है। ये तो फिर प्रभु राम की बारी है तो इसको तो हम और धूमधाम से मनाएंगे। हमारी मार्केट में सुबह पहले बाईस तारीख को हवन होगा, हवन के बाद सुंदरकांड का पाठ होगा, उसके बाद यहाँ पे भोग लगेगा, भोग लगने के बाद लोगों में कड़ा प्रसाद का हम प्रसाद बांटेंगे। और ये सारे जो कार्यक्रम है हमारा बाईस तारीख को सुबह साढ़े आठ बजे से लेके जब तक हम यहाँ पे संगत चलती रहेगी, प्रसाद चलता रहेगा जी, और हम जय श्री राम के नारे लगाते रहेंगे। और जय श्री राम। और बाकी आप देख रहे हैं जैसे कि हमने ध्वज लगाए हुए हैं हर मार्केट में, हर जगह जगह तो अपना आपको ध्वज दिखेंगे, जय श्री राम के नारे दिखेंगे। और जो भी हमारी मार्केट में आएगा, अगर वो ना चाहते हुए भी वो मुंह से ज़रूर बोलेगा जय श्री राम।
कुछ और लोग उनसे बात कर लेते हैं। अगर हम उत्साह की बात करें, कितना उत्साह मार्केट के एसोसिएशन के लोगों में नजर आ रहा है और क्या खास उस दिन रहने वाला है? ठीक है, उस दिन आप प्रसाद बांटेंगे, उसके अलावा और क्या क्या कार्यक्रम रहने वाले हैं?
उसके का जो हमारे प्रधान जी विश्व जी ने बोला है वो सारा प्रोग्राम होगा। जैसे आप उन्होंने बताया है, हवन होना है, पाठ होना है, बाकी सारा ये प्रसाद बनना है, हलवे का बनना है, उसका चने का बनना है। तो उसके बाद हम सारा प्रोग्राम बनाएंगे सारी मार्केट की तरफ से, और शाम को अस्तबाजी होगी और दिए जलेंगे। हाँ जी।
ठीक है। आ, क्योंकि अगर हम 22 तारीख की बात करें, भव्य तरीके से अयोध्या है वो तो सजी ही है, चंडीगढ़ की भी तमाम जो मार्केट्स है, राउंड अबाउट है, उनको भी सजाया गया है। उत्साह कितना है भक्तों में?
उत्साह बहुत है जी, आपने देखा होगा हर चौक सजा हुआ है। हर आदमी को ये है भी ऐसा दिन कभी कभार आता है और इसको तो सदियों बाद आ रहा है ऐसा दिन कि भगवान राम अपने अयोध्या में सज रहे हैं, विराजमान होंगे, प्राण प्रतिष्ठा होगी। हमारे लिए बहुत गर्व की बात है ये।
ठीक है, क्या आपने कभी सोचा था, आप तो बिल्कुल युवा है, है, आपने सुना होगा कि पिछले 500 सालों से जो रामलला है वो वहाँ पे टेंट पे थे, अब वो अपने भव्य मंदिर में विराजेंगे। एज अ यंगस्टर अगर हम बात करें, कितना भव्य ये नज़ारा होने वाला है, उसको लेकर क्या खास, क्या दिल में आता है?
देखिए, हम तो सबसे अपने आप को लकी जनरेशन मानते हैं जो हम ram mandir के दर्शन कर पा रहे हैं। 500 सालों से सभी भक्तों को इंतज़ार था ram mandir का और आज वो वहाँ पे मंदिर बन के रामलला वहाँ पे विराजमान होने वाले हैं। तो एक बहुत खुशी का दिन है। 500 साल की वेट थी, आज वो पूरी हो रही है और बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा लगा।
हाँ जी।
आ, अगर हम आपसे बात करें, आपने तो तमाम उन दौर को देखा है, उस दौर को देखा है जब अयोध्या में जाने से लोग है कतराते थे, डरते थे। आपको लगता है कि प्राण प्रतिष्ठा के बाद अयोध्या है वो भव्य हो जाएगी, जो लोग हैं दूर दूर से वहाँ पर पहुँचेंगे?
बिल्कुल सही बात है आपकी। सब लोग अपनी खुशी से जा रहे हैं और हम सब खुशी से अपना ये मनाएंगे।
कितने प्रसन्न हो आप?
हम बहुत ज़्यादा प्रसन्न हैं, आप देख ही रहे हैं, सबकी खुशी झलक रही है। जय श्री राम।
तो इसी तरह से जो तमाम जो मार्केट्स है, इसी तरह से श्री राम के जो नारे हैं वो गूंज रहे हैं, चाहे चौक चौराहे हो या फिर मार्केट्स हो, सुंदर रंग बिरंगी जो लाइट्स है उसे सजाया गया है। हर कोई चाहता है कि 22 तारीख का जो कार्यक्रम है वो खास रहे, उसके साक्षी है सब लोग बने और सिर्फ और सिर्फ श्री राम की जो ध्वनि है वो चंडीगढ़ में इस वक्त सुनने को और देखने को मिल रही है। वीडियो जर्नलिस्ट चांदी राम के साथ ललित शर्मा, चंडीगढ़।